हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं bajaj housing finance के बारे में। देखो, यहाँ पर कुछ चीज़ें निकल कर आ रही हैं। आप सभी को पता है कि जब भी कोई भी आईपीओ आता है उसमें कुछ पर्टिकुलर कोटाज होते हैं और उन कोटा में आपको लॉक इन देखने को मिलता है। वो धीरे धीरे करके वो लॉक इन ख़त्म होता चला जाता है और जो इन्वेस्टर्स हैं उनको रिलीफ मिलता जाता है कि वो आप एग्जिट भी करना चाहते हैं तो भी एग्जिट कर सकते हैं। तो ऐसी कहानी यहाँ पर बजाज की निकल कर आ रही है। वो सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं एक रिपोर्ट के थ्रू। टारगेट और कल के लेवल्स हम यहाँ पर देखेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, तो पूरी वीडियो आप ज़रूर देखना। बाकी अगर हम आज के दिन के मार्केट के बारे में बात करते हैं तो लगभग एट पार जैसे सिनेरियो आपको देखने को मिला। सेंसेक्स लगभग बीस इक्कीस पॉइंट अपसाइड, निफ्टी आप देख पा रहे होगे ग्यारह पॉइंट अपसाइड है। निफ्टी बैंक में गिरावट है हल्की सी, मिड कैप आज अच्छा खासा मूवमेंट दिखाते हुए नजर आया है। यानी कि ओवरऑल आज आपको एट पार जैसा सिनेरियो मार्केट में देखने को मिला है। लेकिन वहीं अगर हम bajaj housing finance के बारे में बात करें, आज एक बारी फिर से आपको दो परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। 158.30 पर शेयर की क्लोजिंग है और लगभग दो परसेंट के आसपास की गिरावट के साथ यहाँ पर एक बारी फिर से आपको negative closing Bajaj housing finance देते हुए नज़र आ रहा है। यानी कि जब से इसकी लिस्टिंग हुई है, लिस्टिंग गेन को अगर छोड़ दिया जाए तो यहाँ पर कॉन्टीन्यूसली आपको गिरावट ही देखने को मिल रही है। जिन भी लोगों ने इसमें बाइंग करी थी अपर लेवल पर, उनको अच्छा खासा लॉस जो है वो आज के टाइम पर देखने को मिल रहा है। देखो पिछले एक जब से लिस्टिंग हुई है तब से आप देख पा रहे होगे चार परसेंट का आपको नेगेटिव मूवमेंट देखने को मिल रहा है। बाकी मैंने आपके सामने यहाँ पर डिलीवरी और वॉल्यूम का डेटा रखा है, जिसमें आप देख पा रहे होगे कि कल के दिन आपको डिलीवरी अच्छी देखने को मिली 43 परसेंट के आसपास की, लेकिन वॉल्यूम उतना ज़्यादा नहीं था। 20 तारीख को केवल 31 परसेंट की डिलीवरी देखने को मिली थी, 19 को 36, 18 को 29, 17 को 34 और 16 को आपको काफ़ी बड़ी डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिली। इस डेटा का अभी इम्पैक्ट जो है वो शेयर के प्राइस पर उतना ज़्यादा नहीं पड़ेगा, क्योंकि धीरे-धीरे करके आपको चीज़ें जो है वो देखने को आगे मिलती रहेंगी। सबसे पहले अब यहाँ पर बात कर लेते हैं जो लॉक इन वाला सिनेरियो वो क्या है और कैसे कैसे कब कब लॉक इन जो है वो ख़त्म होगा। 9 सितंबर को बिडिंग जो है वो स्टार्ट होती है आईपीओ की, 11 सितंबर को एंड हुआ था, आप सभी को पता होगा। उसके बाद यहाँ पर जो B S E N S E पर लिस्टिंग हुई है वो हुई है 16 सितंबर को, ठीक है। तो लगभग अभी 10 दिन के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। और इसका जो प्राइस रखा गया था वो 66 से 70 रखा गया था। तो आज भी इतनी गिरावट के बाद भी शेयर जो है वो अपने डबल टाइम यानी ओवर वैल्यूड नज़र आ रहा है। अब क्या चीज़ें हैं वो मैं आपके सामने रखूं तो देखो, लॉक इन पीरियड जो है बजाज का वो है 30 दिनों का। अगर आप 50 परसेंट का जो जो आपके 50 परसेंट स्टॉक्स हैं जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स खरीदते हैं उनमें क्या होता है कि जो 50 परसेंट की होल्डिंग है उनको लॉक इन कर दिया जाता है 30 दिन तक, और फिर जो रिमेनिंग 50 परसेंट है उनका होता है 90 डेज, तीन महीने का। ठीक है, तो अभी तो लगभग 9-10 दिन के आसपास का टाइम हुआ है, अभी 20 दिन बाद आप देखोगे तो लॉक इन खुलेगा, तब आपको बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने को मिलेंगी, बाइंग होगी, सेलिंग होगी, क्या कुछ होगा वो इम्पैक्ट करेगा। तो ये आप 20 दिन आप यहाँ पर देख कर चलो, फिर उसके बाद तो काफ़ी टाइम है, तीन महीने हैं, उसके बाद तो देखा जाएगा कि क्या कुछ होता है। लेकिन अभी जो इम्पोर्टेंट है वो यही है कि यहाँ पर अगले 20 दिन के अंदर अंदर 50 परसेंट की जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की होल्डिंग्स है वो अनलॉक हो जाएगी, लॉक इन ख़त्म हो जाएगा, और उसके बाद उनके ऊपर डिपेंड करेगा कि वो उसमें बाइंग करेंगे या फिर सेलिंग। अब मैं आपको एक रिपोर्ट पर लेकर आया हूँ जिसमें बात करी गई है कल के लेवल्स के बारे में, यानी कि यहाँ पर बात हो रही है कि क्या जो Bajaj housing finance है वो कल के दिन एक सौ छप्पन रुपये के आसपास आएगा या फिर एक सौ पचहत्तर तक मोमेंटम दिखा सकता है। देखो, सबसे पहला और इम्पोर्टेंट सपोर्ट जो बन रहा है इस टाइम पर वो बन रहा है 144 का, एक सौ चवालीस रुपये के आसपास का सबसे बड़ा सपोर्ट है। इससे नीचे जाने के चांसेस बहुत कम नज़र आ रहे हैं। दूसरा जो सपोर्ट नज़र आ रहा है वो है यहाँ पर एक सौ बावन रुपये का, 152 का। रेजिस्टेंस लेवल के बारे में बात करते हैं तो वो आप यहाँ पर देख पा रहे होगे कि जो सिनेरियो है इसमें आप देखोगे कि फर्स्ट रेजिस्टेंट बन रहा है 164 का, सेकंड बन रहा है 171 का, यानी कि 164 पे आकर एक सस्टेनेबिलिटी देखने को मिल सकती है, लेकिन ब्रेकआउट हुआ तो 171 तक इजीली चला जाएगा। तो कल के लिए सबसे पहले तो आपको ये चार लेवल्स याद रखने पड़ेंगे अगर आप इंट्राडे वगैरह का सोच रहे हो या फिर शॉर्ट टर्म स्ट्रेटेजी बना रहे हो। ठीक है, तो कल के दिन के लिए आपको 142 का लेवल है, 152 का लेवल है, 164 और 171, ये चार लेवल आप याद रख लोगे तो आपकी स्ट्रेटेजी जो है बन जाएगी। आगे अगर हम यहाँ पर सेंटीमेंट्स के बारे में बात करें तो देखो अब क्या हो रहा है, जहाँ पर स्टार्टिंग में बाइंग की कॉल निकल कर आ रही थी, अब वो कॉशियस व्यू पॉइंट निकल कर आ रहा है। मोस्टली अब जो प्रेडिक्शंस आ रही हैं वो डाउन साइड की तरफ ही आ रही हैं, इसी वजह से बोला जा रहा है कि आपको थोड़ा सा कॉशियस व्यू पॉइंट अभी रखना पड़ेगा। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि आखिर टारगेट रेंज क्या है शॉर्ट टर्म की, तो टारगेट रेंज आप यहाँ पर देख पा रहे होगे ये है, डाउन साइड में 148 है, अप साइड में 167 है। तो अगर आप यहाँ पर इस हफ्ते में कोई बहुत बड़ा मोमेंटम एक्सपेक्ट कर रहे हो, लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कल की, तो कल आपको इस रेंज में ही मोमेंटम देखने को मिल सकता है। ये जो रेंज है इस रेंज में आपको मोमेंटम देखने को मिलेगा 148 से 167। लेकिन जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल मैंने आपके सामने रखे हैं वो आप ज़रूर याद रखिएगा। अब देखो ये फाइनेंस कंपनी है, आपको पता ही है, तो इसमें कुछ फैक्टर्स जो हैं बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं। सबसे पहले इंटरेस्ट रेट ट्रेंड जो है वो यहाँ पर इम्पैक्ट करेगा। एनालिस्ट इंटरेस्ट रेट को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मॉनिटर करते हैं और उसका इम्पैक्ट जो है वो Bajaj housing finance जैसी कंपनी पर बहुत ज़्यादा पड़ता है। सेकंड है कंपटीशन मार्केट में। अब बहुत सारे लोग बोल रहे हैं L I C housing finance में इन्वेस्टमेंट कर देना चाहिए। मैंने ऑलरेडी एक कंपैरिजन बनाया है, वो आप जाके ज़रूर देख लेना। तो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि मार्केट में कंपटीशन ऑलरेडी है, तो उसकी वजह से हल्का फुल्का इम्पैक्ट पड़ रहा है और रेगुलेटरी चेंजेस जो हैं वो यहाँ पर थोड़ा बहुत इम्पैक्ट क्रिएट करेंगे Bajaj housing finance के लिए। तो अगर आप यहाँ पर देखकर चल रहे हो तो इन पॉइंट्स को आपको देखकर चलना है। बाकी जो मैंने आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल्स दिखाए हैं वो आप कल के लिए नोट डाउन कर सकते हो, सो that अगर आप एक दो दिन की स्ट्रेटजी बना रहे हो तो वो लेवल्स आपके लिए बहुत ज़्यादा काम आ जाएंगे। बाकी कंपनी जो है फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और आप यहाँ पर देख पा रहे होगे कॉन्टीन्यूसली ग्रोथ आपको देखने को मिली है इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू। और वहीं अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो यहाँ भी कंपनी ने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्म करके दिखाया है बीते पाँच साल के अंदर अंदर। यानी कि देखो फाइनेंशियल टर्म्स में देखा जाए तो इसके आसपास कोई कंपनी नज़र नहीं आ रही है और जिस ग्रुप से बिलोंग कर रहा है एक एज जो है वो इसको यहाँ भी मिल रही है। तो लॉन्ग टर्म में कोई दिक्कत ज़्यादा खास नज़र आने वाली नहीं है। जो कहानी है सारी वो है शॉर्ट टर्म की। तो अगर आपने व्यू पॉइंट इस पर्टिकुलर कंपनी में लॉन्ग टर्म का बनाया तो आपको तो बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं, बल्कि अगर जिन्होंने शॉर्ट टर्म में बनाया तो उनको यहाँ पर डेली मॉनिटरिंग की ज़रूरत अब पड़ सकती है। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।